नमस्कार दोस्तों, मैं सूरजमल आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं Tata Chemical कंपनी के बारे में, जो tatagroup की एक कंपनी है और हाल ही में ये बहुत ज़्यादा सुर्खियों में भी है। सब लोग इसकी बात भी कर रहे हैं। क्यों बात कर रहे हैं और क्या इस कंपनी में खास बात है और क्या इस कंपनी में अभी बदला है, इसके बारे में आज इस पूरे अपने वीडियो में बात करेंगे। तो इस वीडियो में मैं बात करूँगा सबसे पहले इस कंपनी का बिजनेस, फिर इस कंपनी के प्रोडक्ट्स क्या हैं, फिर इस कंपनी की क्या कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ है ताकि इसकी जो फ्यूचर की जो ग्रोथ है वो अच्छी रहेगी। फिर हम इस बात करेंगे इस कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में, फिर हम बात करेंगे इस कंपनी के लिए ऐसे कौन से वैल्यू ड्राइवर्स हैं जो इसका फ्यूचर को और ब्राइट करते हैं। तो चलो अब मैं इस वीडियो की शुरुआत करूँ, उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि जो फ्यूचर में मैं वीडियो अपलोड करूँ वो आपको आसानी से मिल जाए। तो चलो हम शुरुआत करते हैं इस कंपनी के बिजनेस क्या है। इस कंपनी के बहुत सारे वर्टिकल्स हैं जिनमें अलग-अलग बिजनेस करती है। बेसिक केमिस्ट्री जिसके अंदर soda ash light, soda ash dense, उसके बाद में ऑटोमोटिव कंपनी के अंदर भी इसके कुछ प्रोडक्ट्स हैं यूज़ होते हैं। Container glass for soft drinks and spirits के लिए ये कंपनी बनाती है। फार्मा कंपनीज के लिए ये केमिकल्स भी बनाती है और जो फार्मा कंपनीज में ये ग्लास जो यूज़ होते हैं वो भी ये कंपनी बनाती है। टेबलवेयर ग्लास, सीमेंट्स के अंदर कुछ इसके केमिकल हैं जो यूज़ होते हैं। सॉल्ट ये कंपनी बनाती है। स्पेशल केमिस्ट्री के अंदर फार्मा केमिकल्स बनाती है, लिथियम आयन बैटरी है उसके लिए केमिकल भी बनाती है और लिथियम आयन बैटरी का प्रोडक्शन भी करती है। अभी रिसेंटली tatagroup ने एक यूके के अंदर प्लांट सेटअप किया जो लिथियम आयन बैटरी का प्रोडक्शन करेगा जेएलआर के लिए। तो वो जो बिजनेस होगा वो Tata Chemical के अंडर ही होगा। फिर बात करते हैं हम एग्री साइंसेस में। ये कंपनी पेस्टिसाइड्स बनाती है, फंगिसाइड्स बनाती है और हर्बिसाइड्स बनाती है। न्यूट्रिशंस, ये कंपनी है ह्यूमंस के लिए भी न्यूट्रिशंस बनाती है और एनिमल्स के लिए भी न्यूट्रिशंस बनाती है। पोल्ट्री के लिए फूड बनाती है, फूड ग्रेड डस्ट बनाती है जो एनिमल्स के लिए यूज होता है। और इस कंपनी के पास में क्या है कि ये जो न्यूट्रिशंस में जो ये प्रोडक्ट हैं, इस कंपनी के पास काफ़ी पेटेंट्स हैं ताकि उन प्रोडक्ट्स को ही बेचने में इनको आसानी होती है और वो प्रोडक्ट दूसरी कंपनियां नहीं बना सकती क्योंकि इस कंपनी के पास में उन प्रोडक्ट से रिलेटेड पेटेंट्स हैं। फिर हम बात करें ग्रीन, ग्रीन एनर्जी की, तो इस कंपनी ने अभी रिसेंटली ग्रीन एनर्जी के अंदर में प्लांट भी सेटअप किया यूके में और दूसरा एक रिफाइनरी भी ये सेटअप कर रहे हैं। ब्रांड्स हैं।
ग्रेन प्लस, डेटमेट, टाटा शुद्ध जो नमक है, टाटा संपन्न, ग्रेनुलाइट जो ब्रिटिश के अंदर है सोल्ट बेचती कंपनी, वो इस ब्रांड के नाम से बेचती है। इस कंपनी की जो रेवेन्यू आता है उसको अगर मैं प्रोडक्ट वाइज अगर ब्रेकअप करूँ तो सोडा ऐश से इस कंपनी का 56 परसेंट रेवेन्यू आता है और सॉल्ट से इस कंपनी का रेवेन्यू 11 परसेंट आता है और बायोकार्बोनेट से इस कंपनी का 48 परसेंट रेवेन्यू आता है। क्रॉप प्रोडक्शन से, मतलब क्रॉप के लिए जो पेस्टिसाइड्स, हर्बिसाइड्स, फंगिसाइड से बनाता है, उससे इस कंपनी का 17 परसेंट रेवेन्यू आता है और अदर से 5 परसेंट। अगर मैं इस कंपनी के जो रेवेन्यू को अगर लोकेशन वाइज ब्रेकअप कर दूँ तो इंडिया से 44 परसेंट, यूएसए से 34 परसेंट, यूरोप से 13 percent, Asia excluding India 5 percent, Africa 3 percent और अदर्स से 1 परसेंट। अग, अब अगर मैं बात करूँ इस कंपनी के प्रोडक्ट्स के बारे में, तो इस कंपनी के पास में फ़िलहाल 14 मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वर्ल्ड के अंदर। वो एशिया में भी है, नॉर्थ अमेरिका में भी है, यूरोप में भी है, मगाड़ी में भी है, जो अफ्रीका में है और साउथ अफ्रीका में भी है। और उसके अलावा रिसेंटली इसने दो प्लांट सेटअप किए हैं, एक यूके में किया जो लिथियम आयन बैटरी से रिलेटेड है, जहां उस लिथियम आयन बैटरी का प्रोडक्शन करेंगे, और जो J L R, J L R जो इसका सब्सिडरी कंपनी है उसके अंदर इनकी बैटरी का यूज होगा। दूसरा ये गुजरात के अंदर इन्होंने प्लांट सेटअप किया है, उसके लिए लैंड एक्वायर ऑलरेडी कर ली है और प्लान है जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, जो लिथियम आयन की रिफाइनरी होगी। इस कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं light soda ash, dense soda ash, allied chemicals, Tata Shuddh, nano zinc oxides हैं जो ब्यूटी क्रीम में यूज होती है, Medicare used in tablet, soda carb used in nutritions, Alkacarb used in birds feeding, speciality silica, Tata NQ. Tata NQ क्या है कि टाटा का एक प्रोजेक्ट है टाटा एनक्रेज करके, जो अभी रिसेंटली महाराष्ट्र में इस कंपनी ने अपना एक रिसर्च सेंटर या आर एन डी सेटअप किया। वो लोगों को सोशल लाइफ डेवलपमेंट करने के लिए काम करता है, ये प्रॉफिट और लॉस पे काम नहीं करता, ये सिर्फ और सिर्फ लोगों की भलाई के लिए काम करता है, लोगों की वेलनेस, लोगों की एजुकेशन, लोगों को अच्छा खाना मिले, पानी मिले, उनको अच्छा घर मिले, उसके लिए जो इनका फाउंडेशन है ये काम करता है। Energy storage solution, recycling of lithium ion batteries. इस कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं उनका एप्लीकेशंस क्या है, क्या उनके यूज हैं। एग्रीकल्चर में उस यूज है, एनिमल न्यूट्रिशंस में यूज है, केमिकल्स में यूज है, कंस्ट्रक्शंस में है, food and nutrition for human being, glass, high performance rubber, metals, Oral care and cosmetics, paints, inks, adhesives, pharmaceuticals, safety and environment, soaps and detergents, textiles, leather, lithium ion dry cell and other batteries. अब इस कंपनी की जो कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ है वो क्या है? रेपुटेशन, tatagroup की कंपनी है तो उसको रेपुटेशन की कोई रिक्वायरमेंट है ही नहीं। फिर डिस्ट्रीब्यूशन, इस कंपनी के मैक्सिमम जो कंट्रीज है उसमें इसके प्लांट हैं और इसका जो नेटवर्क है वो वर्ल्ड वाइड है। तो इसको जो बड़ी सिटियाँ tier one, tier two, tier three, मतलब ग्रामीण क्षेत्र में भी इसकी रीच है और बड़ी सिटी में भी इसकी रीच है। तो इसके प्रोडक्ट हैं जो हाई मार्जिन वाले भी बिकते हैं और लो मार्जिन वाले भी बिकते हैं। तो इसको अपने प्रोडक्ट्स को सेल करने में दिक्कत की समस्या नहीं होती है, दिक्कत नहीं होती है। फिर हम बात करें लीडरशिप की, तो ये कंपनी है बहुत सारी जो वर्ल्ड की अच्छी कंपनी और बड़ी कंपनी है उनके साथ में कोलाब्रेशन में काम करती है, तो इनको अपना प्रोडक्ट बेचना आसान हो जाता है। फिर हम बात करें रिलेशंस की, तो ये कस्टमर के साथ में अच्छे रिलेशन रखती है और लास्ट तक रिलेशन रखती है। ऑपरेशनल एक्सीलेंस, ये जो कंपनी है एक तो अपनी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है उसको कम करती है ताकि जो इसकी जो कंपनी का प्रॉफिट है वो बढ़ता है, और जो बिजनेस करती है वो सस्टेनेबल बिजनेस करती है। फिर हम बात करें टेक्नोलॉजी एंड कॉस्ट कॉम्पिटिटिवनेस, तो इस कंपनी के पास पेटेंट्स ज़्यादा हैं और ये अच्छी बड़ी कंपनी के साथ काम करती है, तो इसको अच्छी एडवांस टेक्नोलॉजी मिल जाती है तो उसको जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो कम देनी पड़ती है। Lithium ion and circular economy, अभी गवर्नमेंट का फोकस है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा देना है और आने वाले टाइम पे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को ज़ोर शोर से बढ़ाना है, क्योंकि आने वाला जो समय है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड होगा। तो ये कंपनी उस सेगमेंट में भी अपना अच्छा काम कर रही है। फिर हम बात करें इस कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में। कंपनी के अगर सेल्स देखें मार्च 2017 में तो आठ हज़ार दो सौ चौबीस करोड़ रुपए, मार्च 2018 के अंदर सात हज़ार पाँच सौ तिरपन करोड़ रुपए, मार्च 2019 में पाँच हज़ार पाँच सौ पचानवे करोड़ रुपए, मार्च 2020 में 2920 करोड़ रुपए। क्यों? क्योंकि उसके बाद में धीरे धीरे कंपनी का लॉकडाउन शुरू हुआ था। एरिया कंपनी इंडिया के अलावा बाहर भी ज़्यादा काम करती है, तो इंडिया में मार्च में लॉकडाउन हुआ था, लेकिन जो बाकी यूरोपियन कंट्रीज है उनमें तो पहले लॉकडाउन शुरू हो गया था, तो इसके जो सेल्स है वो कम हुई थी वहाँ। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस सात हज़ार एक सौ चालीस करोड़ रुपए मार्च 2017 में, 2018 के अंदर छः हज़ार एक सौ इक्यासी रुपये, एक सौ इक्यासी करोड़, मार्च 2019 के अंदर चार हज़ार छः सौ तेरह करोड़, मार्च 2020 के अंदर दो हज़ार दो सौ दो करोड़ रुपए। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है मार्च 2017 में एक हज़ार तिरासी करोड़ रुपए, मार्च 2018 के अंदर एक हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपये, मार्च 2019 में नौ सौ तिरासी करोड़ रुपए, मार्च 2020 के अंदर सात सौ अठारह करोड़ रुपए। आर ओ सी बारह परसेंट, उन्नीस परसेंट, दस परसेंट और आठ percent. Debt to equity ratio मार्च 2017 में ज़ीरो था, मार्च 2018 में 0.20 हुआ, मार्च 2019 के अंदर 0.40 हुआ, मार्च 2020 के अंदर 0.56 परसेंट हुआ। क्योंकि इस कंपनी ने मार्च 2020-19 में इस कंपनी ने जो अपना जो बिजनेस है, जो प्लांट्स है उनको एक्सपेंड किया था, कैपेक्स किया था, अलग से प्लांट सेटअप किए थे, तो उसकी वजह से इस कंपनी को कर्ज लेना पड़ा था शॉर्ट टर्म के लिए, वो इस कंपनी ने रीपे भी कर दिया, वो मैं आगे इस वीडियो में बताऊंगा। इस कंपनी ने अपने जो रिजर्व है वो भी धीरे धीरे बढ़ाए हैं। मार्च 2017 में 10,800 करोड़ रुपए थे, मार्च 2018 के अंदर दस हज़ार आठ सौ सैंतालीस करोड़ रुपए, मार्च 2019 के अंदर बारह हज़ार छियासी करोड़ रुपए और मार्च 2020 के अंदर बारह हज़ार छः सौ तैंतालीस करोड़ रुपए। इन्वेस्टमेंट मार्च 2017 में 2,715 करोड़ रुपए, मार्च 2018 के अंदर 2,840 करोड़ रुपए और मार्च 2019 के अंदर 5,615 करोड़ रुपए और मार्च 2020 के अंदर चार हज़ार दो सौ पिचासी करोड़ रुपए। जो इस कंपनी की सेल्स ग्रोथ है एक साल की वो minus forty seven point eight one percent ये लॉकडाउन की वजह से। अगर मैं तीन साल की देखूँ तो वो भी माइनस में है, minus twenty nine point one seven one nine percentage और पाँच साल की minus twenty one point nine five percentage. Sales इसकी कमी हुई, लेकिन अगर मैं इसके प्रॉफिट को देखूं, प्रॉफिट परसेंटेज, तो एक साल का सेवन हंड्रेड परसेंट बढ़ा है और तीन साल का देखूं तो one one four point five four percent बढ़ा है और अगर पाँच साल का देखूं मैं तो six zero point seven one percent इसका प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ी है। क्यों? क्योंकि मैंने पहले ही बोला कि इस कंपनी ने जो मेन फोकस है वो अपना वो कॉस्ट, प्रोडक्शन कॉस्ट है उसको कम करने में, क्योंकि इसके पास एडवांस टेक्नोलॉजी है और इस कंपनी के पास पेटेंट्स हैं, तो इस कंपनी की जो सेल्स हो भले ही कम हुई हो, लेकिन जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बढ़ी है। आर ओ ई परसेंटेज देखें तो 56.2% एक साल की, तीन साल की twenty six point nine eight percent और पाँच साल की nineteen point seven one percent. R O C percentage देखें तो एक साल की 55.95%, तीन साल की 29.66 परसेंटेज और पाँच साल की 22.03 परसेंटेज। अगर आर ओ ई और आर ओ सी ई अगर 20% से अबोव हो तो हम उस कंपनी को अच्छी मानते हैं फाइनेंशियल्स के टर्म्स में। अब इस कंपनी के लिए ऐसे कौन से की पॉइंट्स हैं जो आने वाले टाइम पे इस कंपनी को वैल्यू अनलॉक करते हैं और इस कंपनी को अच्छा बनाते हैं ताकि आप लॉन्ग टर्म तक इन्वेस्टमेंट इस कंपनी में कर सकें। क्योंकि इस कंपनी के पास अभी रिसेंटली कर्ज है, लेकिन अगर इस कंपनी का मैं स्टैंड लोन बेसिस पे देखूं बैलेंस शीट तो इस ये कंपनी ऑलमोस्ट डेबिट फ्री है, क्योंकि इस कंपनी के पास रिजर्व ज़्यादा है, प्लस इन्वेस्टमेंट भी है और इस कंपनी ने रिसेंटली 720.91 करोड़ रुपए का जो लोन था वो रीपे भी किया, जो कैपेक्स के लिए लिया था। दूसरी चीज़, इस कंपनी ने, इस कंपनी की जो सब्सिडरी है यूके की, जगुआर लैंड रोवर, वो स्टेटमेंट दिया है कि 2025 तक टोटली इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में मूव कर जाएगी। और इसने रिसेंटली यूके के अंदर एक प्लांट सेटअप किया tatagroup ने, वो Tata Chemical उसको रन करेगी और उसका जो प्रॉफिट होगा वो Tata Chemical की बैलेंस शीट पे आएगा। तो ये इस Stock के लिए बहुत बड़ी एडवांटेज आने वाले टाइम के लिए। फिर बात करें हम, इस कंपनी ने एक आर्चन ग्रुप है जो अभी कर्ज के नीचे दबा है, उसकी कंपनी के ऊपर डेबिट काफ़ी ज़्यादा हो गया, वो उस डेबिट को होल्ड नहीं कर पा रहा। तो टाटा केमिकल्स ने उस कंपनी को बाय करने के लिए अपनी दिलचस्पी दिखाई है और वो ऑलरेडी जो बात है वो फाइनल स्टेज में है। ये कंपनी जो आर्चन ग्रुप है वो सोल्ट बनाती है और वो सोल्ट है वो लिथियम आयन की बैटरी को मैन्युफैक्चर करने के काम आता है। तो ये इस चीज़ कंपनी के लिए भी अच्छी बात होगी क्योंकि वो ऑलरेडी डेबिट के नीचे है तो वो सस्ते वैल्यूएशन पे इसको मिल जाएगी। तो ये Tata Chemical कंपनी के लिए एक वैल्यू अनलॉक होगी। उसके बाद में हम बात करें, प्रमोटर ने अपना स्टेक रिसेंटली बढ़ाया है। कंपनी के बारे में प्रमोटर से अच्छा कोई नहीं जानता। अगर प्रमोटर का उस कंपनी में कॉन्फिडेंस है तो इसका मतलब है कि कंपनी आने वाले टाइम पे बहुत अच्छा करेगी। अब जो इसने रिसेंटली 14 जून 2020 को एनुअल रिपोर्ट जारी की थी Tata Chemical कंपनी ने, उसके अंदर एक लाइन लिखी थी, वो 341 पेज की एक एनुअल रिपोर्ट है। उसके अंदर इस कंपनी ने लिखा था, capitalise on the emerging opportunities in electric vehicles and stationary applications with circular economy concept around lithium ion technology, active materials, manufacturing cell and battery, manufacturing and recycling critical material from used batteries. इस लाइन को उस कंपनी ने जब एनुअल रिपोर्ट में शामिल किया, उसके बाद में इस कंपनी में एफ आई एस ने भी बहुत पैसा लगाया और अपना स्टेक बढ़ाया, प्लस प्रमोटर ने भी अपना स्टेक बढ़ाया। इसका मीनिंग है आने वाले टाइम पे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में जो लिथियम आयन की बैटरी यूज होती है उसमें ये कंपनी बहुत अच्छा काम करेगी और जो सर्कुलर इकोनॉमी मतलब ये बैटरी बनाएगी भी, लिथियम आयन भी लेके आएगी, लिथियम आयन को रिफाइन भी करेगी, वो बैटरी भी बनाएगी। बैटरी यूज होने के बाद में जब वापस आएगी तो उस बैटरी में जो क्रिटिकल मटेरियल्स होते हैं उनको रिसाइकिल भी करेगी और उनको दोबारा यूज भी करेगी। इस कंपनी ने रिसेंटली ये भी अपने एनुअल रिपोर्ट में लिखा है कि इस कंपनी ने इसरो के साथ में जो लिथियम आयन बैटरी बनाने के लिए जो टेक्नोलॉजी चाहिए, हाई टेक्नोलॉजी, वो इसरो से ली है। तो ये इस कंपनी के लिए वैल्यू एडेड करते हैं। प्लस Tata Chemical कंपनी ने मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला कि इसका एक प्लांट तो यूके में सेटअप हो गया ऑलरेडी लिथियम आयन बैटरी के मैन्युफैक्चरिंग के लिए। दूसरा, गुजरात के धोलेरा में इसने ज़मीन एक्वायर कर ली जो लिथियम आयन की बैटरी नहीं बनाएगा, लिथियम आयन की रिफाइनरी लगाएगा। बैटरी तो बनाएगा ही, प्लस रिफाइनरी लगाएगा। अभी तक जो लिथियम आयन की रिफाइनरी थी वो सिर्फ और सिर्फ चाइना में थी, और अभी जो पूरा वर्ल्ड है वो चाइना वन प्लस पॉलिसी के साथ काम कर रहा है। मतलब कि जो बाकी कंट्री हैं वो चाइना में जो उनका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट था वो वर्ल्ड के बाकी कंट्रीज में शिफ्ट कर रहे हैं और उसमें भारत सबसे आगे है। तो इसके हिसाब से जो Tata Chemical कंपनी है, अगर ये लिथियम आयन से रिलेटेड अगर रिफाइनरी लगाता है तो ये एक बहुत बड़ा गेम चेंजर हो चेंजर होगा इस कंपनी के लिए। हो सकता है ये स्टॉक यहाँ से भी कई गुना मल्टीबैगर हो जाए। उसके बाद में अगर मैं बात करूँ इसकी tatagroup के बारे में, यूके में मैं प्लांट सेटअप किया, ये मैंने बता दिया आपको, जो Tata Chemical कंपनी है वो रन करेगी। इस कंपनी के पास में अभी फ़िलहाल छः आर एन डी सेंटर्स हैं जो fuel, green energy, food, environment, water and wellness के लिए काम करते हैं। और सातवां इसका है महाराष्ट्र में जो टाटा एन क्यू एन क्रेज जो सोशल वेलनेस के लिए काम करता है पब्लिक के लिए। फिर इस कंपनी ने 2019-20 के अंदर टोटल 152 पेटेंट्स के लिए फाइल किया और इसके पास इससे कई ज़्यादा ऑलरेडी हैं। तो ये इस कंपनी के लिए बहुत वैल्यू एडेड करता है। अब अगर मैं बात करूँ इस कंपनी ने रिसेंटली ये किस हिसाब से काम कर रही है, इसके जो प्लांट्स हैं मीठापुर में, इसके प्लांट है नॉर्थ अमेरिका में, उसमें इस कंपनी ने जो अपने ट्रेडिशनल लाइट्स थी उनको एलईडी लाइट से रिप्लेस कर दिया। और जो केमिकल प्लांट्स के अंदर इसको फीडिंग पंप चाहिए उसको इन्होंने फीडिंग पंप जो है सोलर से रिप्लेस कर दिया। वो क्या करते हैं, इसको मशीनरी है उसको भी इसने रिप्लेस कर दिया सोलर मशीनरी से। वो इस कम, जो कंपनी के लिए वो एनर्जी सेव करते हैं और जब वो एनर्जी सेव करेंगे तो इस कंपनी के जो एक्सपेंसेज हैं वो ईयरली बेसिस पे कम होंगे और वो इसके प्रॉफिट के अंदर रिफ्लेक्ट होंगे, प्रॉफिट में जो ऐड करेंगे अमाउंट। तो इस कंपनी ने एक साल के अंदर अगर मीठापुर की मैं बात करूं तो चौबीस लाख तेईस हजार तेईस किलो वाट की एनर्जी सेव की है एक साल में। अगर नॉर्थ अमेरिका की बात करें एक प्लांट की तो तिरसठ हजार तिरसठ लाख चौंसठ हजार एक सौ छप्पन किलो वाट की एनर्जी सेव की एक साल में। तो ये जो एनर्जी सेव की है, जो इसका जो एक्सपेंसेस बचा है वो इसके प्रॉफिट में रिफ्लेक्ट होगा। उसके बाद में मैं बात करूँ इस कंपनी की, तो ये कंपनी जो मेन फोकस है इमिशन मैनेजमेंट, मतलब अभी जो पूरा वर्ल्ड है वो ये कर रहा है कि सी ओ टू का जो इमिशन है इन्वायरमेंट में वो कम से कम हो और उन कंपनियों को फंडिंग भी ज़्यादा हो रही है। और जब वर्ल्ड के जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं जो फंडिंग करते हैं वो लो इंटरेस्ट रेट पे फंडिंग करते हैं और उसमें उस कंपनी में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं जो इन्वायरमेंट को भी सेव कर रही है। तो ये कंपनी इन्हीं चीज़ों पर फोकस कर रही है, नई टेक्नोलॉजी डेवलप कर रही है, प्लस इमिशन मैनेजमेंट पे काम कर रही है, वेस्ट मैनेजमेंट में काम कर रही है। इस कम इसके प्लांट से जो वेस्ट निकलता है उसको भी रिसाइकल करके ये यूज में लेते हैं। Water conversion and management. Tata chemical जो कंपनी है अभी फ़िलहाल इसकी 40 कंपनीज है होल्डिंग, उसमें 33 कंपनीज के अंदर इसका 100% स्टेक है और जो रेस्ट कंपनी है उसमें 50% और उससे कम का स्टेक है। प्लस जो रेलिस इंडिया कंपनी है वो भी Tata Chemical की एक सब्सिडरी है, उसमें about near about 50% stake है वो Tata Chemical कंपनी का है। तो tatasons ने भी स्टेक इसमें बढ़ाया है, tatagroup ने भी इसमें अपना स्टेक बढ़ाया। अभी रिसेंटली क्या हुआ कि टाटा जो ग्रुप है उसकी जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी बढ़ गई, तो उससे अल्टीमेटली इस कंपनी की वैल्यूएशन भी बढ़ेगी क्योंकि इसका स्टेक भी बाकी कंपनीज में है। बाकी चीज़ जो अभी के टाइम पे जो वर्ल्ड में है वो हर कंट्री है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में मूव कर रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो सेगमेंट है उसके अंदर अपना जो ज़्यादा जोर से एंट्री मार रहा है। tatagroup के पास में क्या है कि लिथियम आयन की बैटरी बनाने के लिए Tata Chemical है, और अगर उसको चार्जिंग स्टेशन चाहिए तो उसके लिए उसके पास टाटा पावर है, और अगर उसको फाइनल प्रोडक्ट बनाना है फोर व्हीलर, कार, पैसेंजर या कॉमर्शियल बस, तो उसके लिए उसके पास में टाटा मोटर्स है। तो जो tatagroup है वो अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में बहुत एग्रेसिवली काम कर रहा है और ये tatagroup की री रेटिंग कर देगा आने वाले टाइम पे। अगर मैं इस कंपनी की फेयर वैल्यूएशन निकालूं आज के टाइम पे तो इसकी अराउंड 950 से थाउजेंड रुपीज़ फेयर वैल्यूएशन आती है इस कंपनी की। और आने वाले टाइम पे ये अगर यहाँ से मल्टीबैगर हो जाए तो भी इस कंपनी के बारे में किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। ये कंपनी है बहुत सारे वर्टिकल में काम करती है और काफ़ी लंबे समय से कंपनी कंसोलिडेशन में थी। अभी इस कंपनी की वैल्यू अनलॉक हो रही है, तो ये ऐसा स्टॉक है इसको आप लेके लॉन्ग टर्म तक अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। अगर मार्केट नीचे जाएगा तो मार्केट के मूवमेंट के साथ में इसका स्टॉक भी नीचे जाएगा। और जो इन्वेस्टमेंट करने वाले जो लोग हैं उनके लिए सबसे अच्छा समय होता है जब मार्केट नीचे गिरे, तो वो उनके लिए अच्छी चीज़ है। अगर मार्केट बढ़ रहा है तो आपको तो महंगे भाव पे हाई वैल्यूएशन के ऊपर आपको स्टॉक परचेज करना पड़ेगा, लेकिन अगर मार्केट गिर रहा है तो आपको तो लो वैल्यूएशन पे स्टॉक मिल रहा है, तो ये तो आपके लिए अच्छी बात है। तो आपको इस, इस स्टॉक को है, इस कंपनी के स्टॉक्स को धीरे धीरे एक्युमुलेट कीजिए और अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में रखिए। ये एक या दो दिन की स्टोरी नहीं है या एक साल की स्टोरी नहीं है, ये आने वाले कई सालों की स्टोरी है। ये यहाँ से कई गुना रिटर्न आपको दे सकता है। मेरा खुद का भी इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ये आपके काम भी आएगा।
धन्यवाद। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक भी आपने अगर मेरा यूट्यूब चैनल ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ आप ज्वाइन कीजिए और मेरा हौसला बढ़ाइए।